नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल आयरविग्यान समधान में आपका स्वागत है दोस्तों बाल हमारे शरीर का एक एहम हिस्सा होते हैं जो हमारी खूपसूर्ती को बढ़ाते हैं दोस्तो हमारी भारती सब्विता में बालो को सुरक्षित रखने का कई तरह के प्राकरतिक उप्योग किये गए हैं इनी तरीकों से हम बालों को लंबा कर सकते हैं, बालों को घना कर सकते हैं, बालों में चमक दार ला सकते हैं, बालों को चमका सकते हैं और बालों को जड़ने से रोक सकते हैं दोस्तों ये प्राकरतिक तरीके खुद आपकी रिसोई में खजाना बन कर पड़े हैं लेकिन आप इनके ग्यान से कोसो दूर हैं तो चलिए जान लेते हैं कुछ ऐसे तरीकों के बारे में जो बालों को लंबा करने की रूप में विख्यात हैं पहला है दोस्तों मेथी के बीज मेथी का उप्योग करके आप अपने बालों को लंबा घला काला और जणने के समस्या से निजात पा सकते हैं दोस्तों मेथी का उप्योग बालों की समस्या में रामबार इलाज होता है इससे लगाने के लिए आप सबसे पहड़े दो चमच मिति के बीच ले ली जिए और इन्हें पीस लें पीसने के बाद उसे आप किसी कटोरी में निकालें और उसमें नारिल या फिर जैतून का तेल मिला लें अब इस मिश्रन को बालों में अच्छी तरह से लगाएं और 10 मिनट के रिए इसे सूखने दें और फिर शेंपू करके बालों को अच्छे से दोलें इससे आपके बालों का जड़ना रुकेगा और बालों में नई जान आ जाएगी नेक्स्ट है हमारे खाने के मसालों में मिलने वाली मेथी दोस्तों मेथी भी उशद्य गुणों से भरपूर है मेथी के बीजों को रात बर बिगो कर रख ले और सुबा उसे पीज दे फिर उसे दही के साथ मिला कर एक लेट तेयार कर ले ये बालों को स्वस्थ बनाता है इससे बालों में चमक आती है इससे आपके बाल घने होते हैं और बालों का जड़ना बंद हो जाता है तीसरा है दोस्तों दक्षिन भाते महिलाओं के बाल तो आपने देखे ही होंगे और उनका खानपान आप अच्छी तरीके से जानते हैं उस शेत्रिके लोग अपने खाने में अक्सर कड़ी पत्ते का इस्तिमाल करते हैं मेथी के बीजों को रात भर कड़ी पत्ते के साथ बिगो कर रख दे सुबा उसे अच्छे से पीस लें फिर उसका लेप तयार करें अब उस बालों को अब उस लेप को बालों में अच्छे से लगाएं ये आपके बालों को स्वस्त रखता है, इससे आपके बालों में चमक आती हैं और आपके बाल जढ़ने बंद हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थे काफी सस्ते, आसान और कारगर उप्योग जिसे आप करते हैं तो आपको बालों में नई जान मिलती हैं। इसे के साथ ही दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हूँ तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें पाकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें यह दोस्तों